राज्य का जानामाना होटल पाटली पुत्र अशोक जल्द ही बिहार की संपत्ती होने जा रहा है केंद्री परेटन मंत्राले ने इसे राज्य सरकार को ट्रांसफर करने की घोशना पहले ही कर दी है इसके बाद केंद्र और राज्य सरकार के बीच होटल को लेकर आपसी सहमती भी बन गई है परन्तु अभी इस होटल को पूरी तरह से बिहार का होने या ट्रांसफर होने में दो से तीन महीने का समय लगेगा गोशना के बाद तमाम आपचारिकता समेत अन्ने कार्य पूरा करने में इतना समय लगेगा बिहार के परेटन भिवाग ने इस होटल को ट्रांसफर करने से सम्बंदित तमाम तैयारियां अपने इस्तर पर शुरू कर दी है होटेल बिहार को ट्रांसफर होने के साथ ही इसमें तैनाथ सभी इस्तर की कर्मी भी हट जाएंगे और इसके इस्थान पर बिहार सरकार अपने इस्तर पर कर्मियों की भरती करेगी बरतमान में इसमें तैनाथ सभी कर्मी केंद्री परेटन मंत्रा लेके हैं इसमें जो कर्मी नियमित हैं उनका इस्थानांतरड कहीं और हो जाएगा जबकि जो कर्मी कॉंट्रेक्ट पर तैनाथ हैं उनकी नौकरी जा सकती है ये तैय हो गया है कि राज्य परेटन विभाग बरतमान में तैनाथ कर्मियों की सेवा को जारी नहीं रखेगा ऐसे में अधिकतर कर्मियों के बीच बेचैनी बढ़ गई है इस समस्या को लेकर आने वाले समय में बखेडा भी खड़ा हो सकता है ट्रांसफर के बाद परेटन विभाग इस होटल को अपने स्तर पर चलाएगा या इसे लीज पर किसी निजी पार्टी को देदेगा ये अभी तैय नहीं हुआ है इस होटल से थोड़ी दूरी पर इस्थित परेटन विभाग का होटल को अटेल भी लीज पर चल रहा है इसके अलावा परेटन विभाग के अधीन जितने भी होटल है वे सभी किसी निजी पार्टी को लीज पर ही दिये गए है ऐसे में इस बात की संभावना बहुत कम है कि इस अशोका होटेल को राज्य सरकार अपनाने के बाद इसका संचालन अपने स्थर पर करेगी इस थाना अंतरण की पूरी प्रिक्रिया पूरी होने के बाद ही ये साफ हो पाएगा कि इसका संचालन कैसे किया जाएगा